हेलो स्टूडेंट्स तो आप में से बहुत सारे छात्रों की टाइपिंग का एग्ज़ाम होगा, ठीक है, कनिष्ठ सहायक में। और भी कई परीक्षाएँ हैं जिसमें भविष्य में आपको टाइपिंग देनी होगी तो उससे संबंधित जो आयोग के नियम है, ठीक है, उसके लिए जो अनुदेश है वो मैं आपको बता देता हूँ। समय समय पर होने वाली टंकण परीक्षाओं के लिए सॉफ्टवेयर तैयार किया गया है और उसके लिए निम्नलिखित निर्देश होंगे, ठीक है। तो कौन कौन से उसमें गाइडलाइन है? एक रिक्त पद के सापेक्ष चार अभ्यर्थी को बुलाएँगे, है ना। ये तो आपको पता ही है कि जो 500 कुछ की वैकेंसी थी और 2080 से ऊपर उसमें बुलाए गए। फिर है कुर्ती देव जीरो वन जीरो, इस फॉन्ट में टंकण आपको परीक्षा होगी, ठीक है ना। तो जब आप सुनिश्चित कर लें कि आपका मॉनिटर, कीबोर्ड, माउस ठीक से काम कर रहा है, दो मिनट का आपको ट्रायल उसमें दिया जाएगा, ठीक है। टंकण परीक्षा आरंभ करने से पहले दो मिनट का ट्रायल डेमो होगा, जिसमें अभ्यर्थी सॉफ्टवेयर से परिचित हो सके। डेमो देने के दो मिनट के बाद दो बटन आएँगे, एक तो ट्राई डेमो अगेन या सबमिट। अगर आपको दोबारा से डेमो देना चाहते हो तो फिर दे सकते हो, वरना आप सीधा टाइपिंग का जो आपका एग्जाम है वो दोगे आप, ठीक है। कंप्यूटर स्क्रीन के बाईं ओर विषय वस्तु होगी, वैसी आपको दाईं ओर लिखनी है। तो लेफ्ट में आपका मैटर दिया होगा पहले से, राइट में आपको टाइप करना है, ठीक है। और ये भी लिखा है कि <clears throat> जो शब्द आप टाइप करते जाओगे वे बाईं ओर हाईलाइट होते जाएँगे, जिससे आपको पता चलता रहे कि कहाँ तक आपने टाइप कर दिया, है ना। कोई वर्ड आपको नहीं आ रहा है या तो आप स्किप कर सकते हो, आगे चले जाओगे। अभी इसमें आगे बताया, देखो जब आप गलत कुंजी दबाव करते हो तो एक्स का चिन्ह दिखेगा वहाँ पे आपको, ठीक है, क्रॉस बना हुआ दिखेगा, है ना। मान लो नमक लिखा है और आपने नमन लिख दिया तो क्रॉस आ जाएगा लास्ट में, तो आप या तो उसको सही कर रहे हो या फिर आगे बढ़ सकते हो, ठीक है। स्पेस बार करके आप अगला अक्षर टंकित कर सकते हो। इसके अलावा आयोग ने बोला है कि देखो जो फंक्शन की है, कंट्रोल एफ फोर है, कंट्रोल स्केप है, कंट्रोल ऑल्ट डिलीट है, ऑल्ट एफ फोर है, ऑल्ट स्पेस, ये अनुप्रयोग पर प्रतिबंध रहेगा, ये आपको नहीं दबानी है, ठीक है। अभ्यर्थी द्वारा टंकित किए गए कुंजी दबाव में पाँच प्रतिशत जो है अशुद्धियाँ स्वीकार्य हैं। अगर आपसे पाँच परसेंट गलती हो जाती है तो कोई बात नहीं है, और उससे ज़्यादा गलती होती है तो आपके एक गलत दबाव कुंजी के बदले पाँच सही कुंजी हटा दी जाएंगी, ठीक है ना। तो पाँच गुना आपका काट लिया जाएगा उसमें से जितने हैं सही हैं फिर, ठीक है। फिर आपकी टोटल में से के डी पी एच यानी जो चार हज़ार जैसे मांगी है तो वो निकाली जाएगी। फिर सॉफ्टवेयर सही स्पेस बार को भी कुंजी दबाव की गणना में शामिल करेगा तथा गलत को ऋणात्मक कुंजी दबाव की गणना में शामिल करेगा। टंकण का समय दस मिनट का होगा। इसके बाद सॉफ्टवेयर स्वतः बंद हो जाएगा, ठीक है। हिंदी टंकण परीक्षा के लिए न्यूनतम अर्हक जो है चार हज़ार के डी पी एच किलो, ये जो के डी पी एस रहेगा यानी की डिप्रेशन पर आर, ये रहेगा आपका, ठीक है। अभ्यर्थी को टंकित वस्तु की एक प्रति दी जाएगी, जो आपने टाइप किया है उसका एक आपको कॉपी दे दी जाएगी और आपसे हस्ताक्षर करवा लिया जाएगा ताकि आपका जो है एक वो रख लेंगे अपने पास, ठीक है। फिर आपको लिखित परीक्षा की जैसी आपकी मेरिट होगी उसके हिसाब से आपको अभिलेख सत्यापन हेतु बुलाया जाएगा और परीक्षा केंद्र में बायोमेट्रिक उपस्थिति भी ली जाएगी, ठीक है। तो ये हो गया आपके सभी अनुदेश जो इसमें निर्देश दिए हुए हैं। बाकी नॉर्मल है, सीसीटीवी कैमरा में लिया जाएगा, है ना, तो ये सब है इसमें, ठीक है। परीक्षा केंद्र में मोबाइल फ़ोन, पेजर ये सब लाना, ये सब नॉर्मल है, ठीक है। तो ये सब जानकारी थी आपकी टाइपिंग टेस्ट कैसे कैसे होना है उसके बारे में। धन्यवाद।